Dear students, Assalamu alaikum, I am sure you are all good. exercise number 9.1 हम कर रहे हैं और उसका question number 7 हम करेंगे Dear students, question number 7 हम लिखा हुआ है If B, A, B, C are the length of the sides of a triangle ABC ABC एक triangle है उसकी जो sides है वो ABC है Then tell which of the following triangles are not right angle triangles लो हमने ये बताना है इनसे कुण सी जो triangle है वो right triangles नहीं है Any of angle A, B and C may be right angle कह रहा है कि हो सकता है जो right triangle है to right angle होगा c right angle है ये हमें बता रहा है कि जो angle c एक सामने ₈ई होगी C हो सकता है कि वो हाइपोटेनियस हो राइट अंगल के सामने जो साइड होती है वो हाइपोटेनियस होती है तो C के सामने C वाली होगी A के सामने A वाली और B के सामने B वाली होगी तो अंगल C वो कहरा कि मेभी राइट अंगल तो फिर जो C के सामने साइड होगी वो मेभी दा हाइपोटेनियस हो यानि के वो हाइपोटेनियस हो सकता है तो हमने ये तीन पार्ट्स दिये हुए है इनमें से दो मैं करूंगा एका आपने कर रहा है कि हमने बताना ये है है कि इन तीनों मैंसे कौन कौन सी राइड ट्राइग्ल ब यहीं रे PK के सामने जोगी वह आप सी अफ्लारे ब्राइट इंसमेट शियर्स तो यहां से है पास यूजिंग पायथागरा सिवर्म तो हाइपोटेनियस c square is equal to a square plus b square यनिके a square perpendicular plus base square कर लें या base square plus perpendicular का square कर लें एक ही बात है डियो सुरूर उसके बाद values put की 7 square is equal to 6 square plus 5 square 49 is equal to 36 plus 25 अब plus करने से same नहीं आ रहा equal नहीं आ रहें दोनों साइटें अगर दोनों साइटे equal आ जाती हैं तो फिर हम कहते हैं के यह राइट ट्राइंगल है अगर पाइथागोरस theorem satisfied नहीं हो रहा यनिके हाइपोटेनियस का square जो base square plus perpendicular square के इक्वल नहीं है तो फिर हम कहेंगे कहन्स given side not form right triangle डियस उड़ो उसके बाद पार नमबर 2 है यह उसमें a की value, b की value और c की value दी हुई है या using pythagoras theorem, pythagoras theorem use करेंगे scale scale is equal to a scale plus b scale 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 root से cancel हो गया c की value लिख के उसका scale लिया a की value का scale, b की value हो गया यहाँ से scale scale root से cancel हो गया 145 इधर scale लेके दोनों का plus किया इधर भी 145 आ गया hence given side form और right triangle यहां पर दोने साइट एकवल आ लिए हैं तो यहां पर ट्राइंगल बन रही है यहां पर ट्राइंगल बन रही है पार नंबर 3 आप लोग खुद सब्सक्राइब करें इसके बाद क्वेस्चन नमर 8 लिखा हुआ है ना राइट एंगल ट्राइंगल ABC हाइपोटेनियस C परपरणिकुलर भी बिएस भी हो सकती है परपरणिकुलर भी बिए इसके बाद करके स्केर लिए तो यह हमारे पास 169 ऑवर 144 25 ब्लस बीचेर डिये स्केर टो माइनस हुआ फिर उसके बाद एल स्केम लिया उपर आके 169 माइनस 25 उपर आगया 144 नीचे आगया 144 इसके बाद 144 को डिवाइड करेंगा वान आगया बी स्केर इसकेर रूट इसके बाद पार नमबर 3 ए इकल टूपाइंट 4 और इधर भी हमने बी फाइंट करना है पाइथा गोरे स्केर यूज करेंगे सी स्केर प्लस बी स्केर वैल 176 इकल तू 5.76 प्लस बी स्केर 5.76 5.76 इदर आकर माइनस हुआ माइनस करके वान आ गया दोना तर दोना तरफ उसके बाद Скेर तो रहेंगे तो टेकंग स्केर रूट वाँन बौश साइड लिखा बी स्केर का स्केर, इस इकल वान का स्केर रूट तो बी इकल तो आ गया 4 न बस्ट के रिए पाइथाकोरस्यूरम होता है C हमने फाइंड करना तो C स्केर लिखा आगे A की वैली 5 स्केर रूट 7 और B की वैली 5 5 का स्केर 25 आ गया इसका स्केर जरा समझें के 5 का 25 आ जाएगा और 7 का स्केर स्केर रूट से कैंसल हो जाएगा तो 7 आ जाएगा 5 का 25 और 7 के स्केर रूट का स्केर 7 आ जाएगा 25 और 7 को मल्टिप्लै किया 175 प्लस 25 आ गया इसके बाद C स्केर इस इकॉल तो 200 आ गया अब दोने तरफ स्केर रूट लेंगे 200 का स्केर रूट लेंगे तो 200 जो आपको perfect scale नहीं है तो इसकी factorization करके इसका scale रूट लेंगे 2 3 times आएगा 5 2 times आएगा 2 2 times ये इसका भी scale कर लिए और इसका भी scale कर लिए ये 2 ऐसे ही जाएगा 2 का scale multiply 5 का scale multiply 2 जिनका scale है वो बाहर आजाएगे 2 भी ये बाहर आजाएगा ये वाला फिए 5 बाहर आजाएगा अंदर आजाएगा scale root 2 तो 2 5s आ 10 scale root 2 बन जाएगा तो dear students ये हमारा answer आगा 10 scale root 2 decimeter ये C value आगए ये आप लोगों की डायरी होगी कि आप लोगों नहीं question number 7 और question number 8 solve करने एकसाइड number 9.1 के